सबसे पहले happy independence day to everybody आज देश का 77 वा सोतंतरता दिवस है और हर साल की तरह ये बारे में हमारा महींद्रा के नाम पर बुक रहा है इस बार बुक क्यों रहा है हमें केप्टरन गुलाए गया है दो कॉंसेप्स दिखाए गया है एक नया ट्राक्टर का ब्रैंड ओजा कॉंच किय गये हैं दो कॉंसेप्स दिखाए गये हैं जो की फ्यूचर में जहांकने की कुशिश करते हैं तो एक यह नोर्म मिलता है उनकी बात करते हैं शुरुआत करते हैं सबसे पहले हम ग्लूबल पिक अप कॉंसेप से let's start with the first car or first concept which is a little realistic because this is on Scorpio N. so we know the platform, that is the body on frame platform, that is the diesel engine, M Hawk which we have seen, that means new generation ladder frame chassis, the new engine that these guys have, 2.2 litre, same power output figures and everything but when you talk about the looks, it has completely changed and that is a good thing, यह पहली बार very unlike Mahindra design लग रही है क्योंकि otherwise Mahindra की गाड़ियों में वह हमेंचे वो टिपिकल जो एक ग्रिल के साथ में कहीं पर करने कोशिश करते हैं वो चीज़ यह करते हैं, this is like a blacked out grill, this looks really really nice, थोड़ी modern नजर आती है, यह lights जो है वो आपको दिए गई है, फिर आप हेड glam position जो दी गई वो भी अची लग रही है, toe hook जो है, it's done in a different way, but like I said, it's concept है, तो concept के साथ में कई सारी चीज़े आप कर सकते हो, max load capacity यहां पर लिखी गई है, 5 tons से ज़्यादा की max load capacity है, और दो toe hooks दिए गए है, orange कल में finished really well, the cladding in everything is finished really well, यह सिफ concept लाइक नहीं लग रहा है, actually लग रहा है कि यहां धंका material है यहां पर भी और इंच फिनिश दिया गया है, तो टायर भी जो है, वो ब्रॉड पैटन जो आपको ट्रेड पैटन होता वो मिलता है, that means, off-roading को यह दिखाने की कोशिश करता है, 18-inch के टायर आपको मिलते हैं, 286-18, that's the profile, और अभी, actually यह फा Scorpio, by the way, थोड़ी और उची लग रही है, Scorpio से भी, Scorpio N से अगर में बात करूँ, तो हो सकता है, finally, suspensions, Pentagon यह यह यूस करेंगे, तब वो बहुत जाथा Scorpio जैसी हो, हलका सा suspension travel जो है, बढ़ा सकते हैं, here, you see the orange element, फिर यह glossy black, snorkel जो है, काफी उपर position है, that means, अच्छी water waiting capacity यह ल जो floodlight की जैसे काम करती है, LED में दीगे यह वो भी, फिर दोर जो है, एक तो color जो है, वो तोड़ा बहुत अच्छा लग रहे, Scorpio में भी color आपने देखा नहीं है, तो एक color जो है, वो अच्छा लग रहे, door handles के आबात करोगे, तो of course, यह concept है, तो मैं इसको खोल के बतानी सकत क्योंकि थोड़ा broadness इसको मिल रही है, अगर competition में बात करोगे, तो सीधे तोर पर कोई competition है ही नहीं, getaway जब एक टम पर आया कर दी थी, तो getaway भी technically किसी का competition आस तक बननी पाई है, that never became an aspirational sort of a product, Mahindraak का बहुत बड़ा सा, you know, नाम लिखा गया है, बहुत अच्छा finish लग रहा है, 4Xplore, that means 4WD system आएगा, but इसका 4WD system है, by the way, वो बहुत अलग होने वाला है, बाकि सबसे, उसके बारे में बात करेंगे, बड़ से बड़े, LED लाइट साखर आप देखोगे, तो आपको LED का close to the production, of course, थाइस्टेप अच्छी दो, आट सो डिवाइट किया गया है, यह एक अलग पाटा, यह अलग पाटा, सुफ इनकेस यो डैमेज वान, तो सिर्फ एक रिप्रेस करना पड़ेगा, बहुत सारी जो अन्फाक्ट्टर्स हैं, वो चाइल पार्स करते हैं, but अभी 4WD system की बात करते हैं, जिसके बारे में मैंने कहा कि वो एकदम अलग है, how is it different, अगर आप स्कॉपियों की बात करोगे, तो उसमें 4x4 system आता है, with the transfer case, that means, आप उसको रेर वील ड्राइव स्टैंडर्ड में चलाओगे, transfer case आता है, उसके बाद में 4x4 के जो different modes है, चाहे low, चाहे high range उसमें जा सकते हो, यहाँ पर 4 wheel drive है full time, but आपके पास में different modes दिये गए है, जिसके अंदर आफकोस आप चाहो, तो इसको low range में भी लेंगे जा सकते हो, high range में भी लेंगे जा सकते हो, but it is the full time 4 wheel drive by the way, और आपके पास में different drive modes हो में लेंगे, जिसमें zip zap zoom ये सब चीज़े की ग और ratios जो है, वो होड़ी चीज़े जाएंगे, तो यह इन्होंने कुछ करने के जाएंगे, इसके साथ में, but like I say, it is still a concept, it's not a production ready model, but अगर कुछ close है, जो दो गारें दिखाएंगे, उसमें से ये है, क्योंकि इसका chassis ready है, इसका engine ready है, तो बहुत कुछ है, design जो है, उसके final touches जो उन्होंने पहले दिखाया था, इंडिया में भी दिखाया था, जुसमें हमने दिखाया था, आपको की modular platform है, उस पर based on wheelbase के गारा बात करोगे, तो wheelbase जो है, वो 2.8 मीटर से 3 मीटर का है, which is pretty long to be honest, अगर आज के standard से गारा बात करोगे, तो आज के वाले थार से बहुत ज आप दिया गया है, कुछ typical elements है, जो थोड़े ruggedness को देते हैं, जैसे कि ये exposed hinges जो हमने थार में देखे हैं, उनको रखने की यहां पर कोशिश की है, फिर रनिंग बोड जो देखोगे, रनिंग बोड आच्चुली थोड़ा से impractical लग रहा है, I'm not sure if they can probably keep it, फिर आप cladding जो देखोगे, वो बहुत ही rugged लग रही है, heavy duty आपको bumper मिलता है, जिसमें की टो हुग जो है, orange color में दिया गया है, और काफी modern elements में टाले गया है, जिसमें full LED setup दिया गया है, ये triple bars दिये गया है, थार E की branding जो है ये दी गई है, glossy black finish में आप इसको finish किया गया है, tires की बात करूगे जो front में दिया गया है, उसी को replicate करने की कुशिश की है, ये खोड़ा बाहर निकल रहा है, again, थोड़ा concept like ये नजर आता है, heavy duty bumper, again, नया logo, आप अगर all wheel drive करना चाते हो, four wheel drive करना चाते हो, of course, dual motor setup को दिया जाएगा, front axle में एक, rear axle में एक, they can also go with the rear wheel drive setup, with the rear motor, with the motor in the rear axle, but overall, इम और, you know, कई गाड़ी उसे mix नजर आती है, but overall, definitely a refreshing change, but like I said, we still don't know if it is coming or not, it is still a concept, final model में क्या होगा, उसके बारे में अभी तक कुछ पता नहीं है, but काफी बड़ी लग रही है, significant लग रही है, और एक और चीज़ जो चालेंज होगा, वही है कि suspensions के साथ में भी इनको अलग करना पड़ेगा, पेंटाओन, सुस्पेंशन, जिरों ने बोला कि इसके साथ में जा सकते हैं, बैटरी के पास ही नहीं, 80 kWh के आसपास की ये लोग बोल रहे है, but ये सब चीज़े सिर्फ अभी तक हमें, वह बलते ना, इंगलो के आसपास बताएगी, कि इंगलो में क्या- ये गाड़ी जो है, वह थार, इलेक्रिक, अगर फ्यूशन में कुछ होगी, तो ऐसी लगेगी, which definitely doesn't look like the current one for sure, but yeah, it's got the modern elements, तो यही है इन दोनों गाड़ियों के बारे में, मैं आपको बता दिया कि ये क्या कुछ आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, इन दोनों में से जो close है production के जो मैंने पहले बोला था कि वो है आपकी जो pickup, इनका जो gluebird pickup concept है, वो जादा close लगता है, क्योंकि उसका platform इनके पास में है, इसका engine उसके पास, इन लोग के पास में है, उसकी underpinnings जो है वो इसके पास में है, तो वो सारी चीज़े दी गई है, but thar is still a distant reality, so that's what it is in this video, I hope आप watching this video.